सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Career Gyan पर। एक बार फिर हम लेकर आए हैं आपके लिए एनएचएम की एक और बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर। जी हाँ दोस्तों, National Health Mission में सीधी भर्ती के लिए नोटिस रिलीज हुआ है, जिसके तहत वे चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी के 500 से ज़्यादा खाली पदों को भरने जा रहे हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कितनी यहाँ पर एग्जैक्ट नंबर ऑफ वैकेंसीज है जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हो, कितनी सैलरी आपको सक्सेसफुली रिक्रूट होने के बाद प्रोवाइड कराई जाएगी, क्या यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है जिसके तहत आपका चयन किया जाएगा, क्या डेट है जिससे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आवेदन कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। National Health Mission Assam के अंदर ये भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट का नाम है medical and health officer. Total number of vacancies की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 501 खाली पद हैं जिन पर आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट के पास एमबीबीएस की मेडिकल डिग्री का होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। एज लिमिट की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स की मिनिमम आयु सीमा 21 साल और मैक्सिमम आयु सीमा 38 साल रखी गई है, जिसकी गणना 1 जनवरी 2019 से की जाएगी। सैलरी की वहीं पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर कैंडिडेट्स को रुपये तीस हज़ार से रुपये एक लाख दस हज़ार के बीच में प्रति माह के हिसाब से वेतन प्रोवाइड करा दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात की जाए तो कैटेगरी वाइज आप एप्लीकेशन फ़ीस जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए दो सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं OBC, MOBC, SC, ST, P, ST, H की कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए केवल एक सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। ये आवेदन शुल्क आप ट्रेजरी चालान फॉर्म के माध्यम से in the head of account zero two one zero medical and public health zero one urban health service eight double zero other receipt के रूप में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका वाइवा वोस और इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो इस भर्ती पर आवेदन करने की last date 1 जुलाई 2019 है। जी हाँ दोस्तों, 1 जुलाई 2019 के बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म इस भर्ती पर एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को National Health Mission Assam की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है N H M dot Assam dot G O V dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी detail one by one carefully उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो।
इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके पूरी डिटेल उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो और पूरी डिटेल यहाँ से विस्तार पूर्वक रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन last date से पहले पहले कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए Apply Online का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए NHM Assam का ऑनलाइन पोर्टल है, जिसके माध्यम से आप सिंपली इस भर्ती पर last date से पहले पहले आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर आ, आकर आपको Apply Online के इस लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी पोस्ट सेलेक्ट करनी है कि किस पोस्ट पर आप अप्लाई करने जा रहे हो। उसके बाद आपको अपना नाम यहाँ पर प्रोवाइड कराना है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से कैलेंडर में से सिलेक्ट करनी है कि क्या आपकी डेट ऑफ बर्थ है। उसको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना जेंडर प्रोवाइड कराना है कि आप मेल हो या फिर फीमेल। इस प्रकार से आपको उसके बाद अपनी नेशनलिटी यहाँ पर क्लियर करनी है कि आप इंडियन हो या फिर किसी अदर कंट्री से। उसके बाद आपको अपनी कास्ट यहाँ पर सिलेक्ट करनी है कि आप जनरल कैटेगरी से हो या फिर ओबीसी या फिर एससी या फिर एसटी, जो भी आपकी है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर रिक्वायर्ड है जो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराना है। ईमेल आईडी भरनी है, अपने फादर का नाम यहाँ पर प्रोवाइड कराना है। तो इस प्रकार से आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को वन बाय वन करके एक्यूरेटली एक्यूरेट डिटेल प्रोवाइड कराते हुए भरना है और last date से पहले पहले सबमिट कर देना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग रिक्रूटमेंट्स की update अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।